हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। क्लास फिफ्थ का EVS का चैप्टर नंबर थ्री स्टार्ट करेंगे आज हम, फ्रॉम Tasting To Digesting, खाना खाने से लेकर उसके पचाने तक, ये इसकी हिंदी है। चलिए शुरू करते हैं। ये अलग-अलग पार्ट्स में रहेगा, part 1 है ये, फ्रॉम Tasting To Digesting। सबसे पहला इसमें पार्ट है डिफरेंट टेस्ट्स, यानी कि अलग-अलग प्रकार के टेस्ट। ये रहा Jampa ran into the kitchen, Jampa भाग के दौड़ के किचन के अंदर गई। And caught hold of her mother saying, और अपनी माँ का हाथ पकड़कर बोली, माँ I am not going to eat this bitter karela, माँ मैं ये करेले की, कड़वे करेले की सब्जी नहीं खाऊंगी। गिव मी गुड़ जैगरी, जैगरी गुड़ होता है, गुड़ एंड रोटी, मुझे गुड़ और रोटी दे दो। माँ स्माइल्ड एंड सेड, माँ मुस्कुराई और बोली, you ate roti and sugar in the morning, सुबह तुमने चीनी के साथ रोटी खाई थी। जोलान टीज्ड जंपा, जोलान है वो जंपा को चिढ़ाते हुए बोलता है, don't you get bored of only one kind of taste, क्या तुम एक जैस एक ही चीज़ को खाते हुए बोर नहीं होती। जंपा रिप्लाइड क्विकली, जंपा ने जल्दी से रिप्लाई दिया, जल्दी से बोलती है Jampa, do you get bored with licking imli, Jampa कहती है क्या तुम, तुम भी तो इमली चाटते रहते हो हमेशा, क्या तुम उससे तुम्हारा मन नहीं बहता। I bet your mouth is watering just by hearing word imli, मुझे पक्का पता है कि इमली का नाम सुनते ही तुम्हारे मुंह में पानी आ गया होगा। Sure I love the sour imli, तो कहता है कि हाँ मैं, मेरे को खट्टी इमली पसंद है। But I eat sweet and salty things too, लेकिन मैं जो हूँ साथ में सॉल्टी चीज़ें, नमकीन और मिठाइयाँ भी खाता हूँ। आई इवन ईट करेला, मैं करेला भी खाता हूँ। सेड जोलान, जोलान ने ये सब कहा। एंड लुक्ड एट मदर, और अपनी माँ की तरफ देखते हुए जोलान ने, इस लाइन का ये मतलब है, जोलान ने अपनी माँ की तरफ देखते हुए कहा कि हाँ मुझे खट्टी इमली बहुत पसंद है और मैं खाता हूँ, लेकिन मैं नमकीन चीज़ें और मीठा भी तो खाता हूँ साथ में, और मैं तो कड़वा करेला भी खाता हूँ। दे बोथ लाफ्ड हर्टली, दोनों मंद मंद मुस्कुराने लगे एक दूसरे की तरफ देख के। जोलान सेड टू जंपा, जोलान है वो जंपा को बोलता है लेट्स प्ले गेम, चलो एक गेम खेलते हैं। You close your eyes and open your mouth, तुम अपना जो है आंखें बंद करो और मुंह खुला रखो। I will put something to eat in your mouth, मैं तुम्हारे मुंह में खाने के लिए कुछ दूं। यू हैव टू टेल, और तुम्हें बताना है यह क्या है। Jolan took a few drop of lemon juice in a spoon, Jolan ने क्या किया, ये देखो ये खेल रहे हैं, इसके मुंह पे देखो, ये आंखों पे पट्टी बांध, इसका मुंह खुला हुआ है, ये इसके मुंह में कुछ ला रही है, ये जोलान है, ठीक है, और ये जंपा है, ये इनकी मम्मी है। तो जोलान ने क्या किया, कुछ ड्रॉप ली लेमन जूस की, यानी कि नींबू का जूस लिया एक चम्मच में और उसके मुंह में डाल दिया, चंपा के मुंह में डाल दिया। तो जंपा बोली ये तो खट्टा सा लेमन है, ये तो खट्टा सा क्या है, नींबू है। जंपा रिप्लाई, जंपा ने जल्दी से रिप्लाई दिया। तो जोलान देखो ये जोलान है, ये जोलान क्या करती है, एक चम्मच लेती है, चम्मच के अंदर नींबू का रस डालती है और इसके मुंह में डाल देती है, जंपा के मुंह में, और पूछती है क्या है। तो जंपा जल्दी से बोलती है अरे ये तो खट्टा सा नींबू है, ठीक है। तो फिर क्या किया जोलान ने, जोलान ने क्या किया, picked a small piece of jaggery, एक गुड़ की डली ली, गुड़ की डली बोलते हैं जिसको, छोटा सी गुड़ का टुकड़ा टुकड़ा लिया। हर मदर सजेस्टेड, उसकी माँ ने कहा crush it otherwise she will know what it is. उसने कहा कि इसे तोड़ दो वरना ये आराम से पहचान जाएगी क्या है। जोलान ने क्या किया, जैगरी को बिल्कुल पीस दिया, मसल दिया, लेकिन जंपा ने उसको आराम से पहचान लिया। They played this game with different food items, ये वो ये खेल अलग अलग खाने की चीज़ों के साथ खेलते रहे। Jampa could tell the fried fish even before tasting. Jampa ने क्या किया, जो फ्राइड फिश है उसको टेस्ट करने से पहले ही बता दिया। जोलान, फिर उसके बाद जोलान कहती है, Jolan said now close your nose and tell me what this is. Jolan ने क्या कहा कि अब तुम अपना नाक भी बंद कर लो और बताओ ये क्या है। जंपा फिर कंफ्यूज हो गई। It is bit bitter a little salty. Jampa confuse हो गई, ये एक कड़वा कड़वा सा लग रहा था, नमकीन भी लग रहा था और कभी कभी खट्टा भी लग रहा था। फिर क्या कहती है, give me one more spoon. वो कह रहे हैं कि एक दोबारा से खिलाओ, मेरे को समझ नहीं आया ये क्या है, इसको दोबारा से खिलाओ। जोलान ने क्या किया, टुक अनदर, एक चम्मच और लिया और जो करेला था वो उसके मुंह में डाल दिया। <laughs> ये देखो कूट जो पका हुआ करेला था और उसके मुंह में डाल दिया। फिर उसकी आंखें खोल दी, फिर कहा here it is it, ये लो ये खाओ। जंपा हंस गई, यस गिव मी मोर। तो वो कहती हाँ ठीक है, मेरे को अच्छा लगा, आप और दे दो और खिलाओ मेरे को। अब देखो ये कह रहा है डिस्कस करो आपस में एक दूसरे के साथ। Jolan's mouth start watering when she heard the word imli. ये कह रहा है कि जो जोलान थी उसके मुंह में पानी आ गया जब उसने इमली के बारे में सुना। When does your mouth water, तुम्हारे मुंह में पानी कब आता है, तुम बताओ भाई।
List five things you like to eat and discuss their taste. आप कोई भी पांच चीज़ें बताएं और उनका टेस्ट बताएं। जैसे रसगुल्ला है, मीठा होता है, मुंह में देख के पानी आ जाता है। गुलाब जामुन है, वो भी मीठा होता है, उसको देख के मुंह में पानी आ जाता है। कुरकुरे को देख के भी किसके मुंह में पानी आता है वो भी बताना है। चिप्स कौन कौन खाता है वो भी बताना है, ठीक है। Do you like only one kind of taste और डिफरेंट वंस, वाई? ये कह रहा है क्या आपको सिर्फ एक ही तरह का खाना पसंद आता है या अलग अलग तरह का, तो उसके बारे में बताओ, ठीक है। फिर ये कहता है Jolan put a few drop of lemon juice Jampa's mouth. Jolan ने क्या किया, जंपा के माउथ में, मुंह में क्या दिया था, लेमन का जूस दिया था, नींबू का रस डाला था। Do you think we can make out of taste with few drops? क्या आप भी कुछ जो नींबू होता है, क्या आप भी उसका टेस्ट कुछ एक दो बूंद से ही पता लगा सकते हो? If someone were to put a few seeds of saunf on your tongue, would you be able to tell with your closed eyes how? क्या आपको पता है कि अगर आपके मुंह में कोई सौंफ रख दे, सौंफ क्या होती है, सौंफ खाने की होती है, माउथ फ्रेशनर भी बोलते हैं उसको कई बार, तो अगर वो आपके मुंह में रख दी जाए तो क्या आप उसको पहचान सकते हो बिना टेस्ट किए हुए, अपनी आंखें बंद करके? तो हाँ, पहचान सकते हैं, उसकी स्मेल से पहचान सकते हैं, ठीक है। फिर ये कह रहा है how did Jampa makes out the fried fish? Can you guess the name of the certain things only by their smell without seeing और tasting them? What are these things? ये कह रहा है जंपा ने जो फ्राइड पकी हुई मछली थी, फ्राइड मछली थी, उसकी खुशबू से ही उसको पहचान लिया। तो आप लिख सकते हैं Jampa makes out of fried fish by their smell. तो ये कह रहा है क्या आप भी कुछ ऐसी खाने की चीज़ें हैं जिनकी आप स्मेल से पहचान सकते हो उनको बिना देखे और बिना उनको टेस्ट किए हुए? हाँ, पहचान सकते हैं। और कौन सी कौन सी चीज़ें हैं वो? जैसे कि बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनमें अलग से खुशबू आती है, जैसे हलवा होता है उसमें अलग से खुशबू आती है। ऐसे ही और भी चीज़ें खाने की चीज़ें होती हैं, जैसे कोई चटनी बनाता है उसमें लहसुन की खुशबू आती है, ठीक है। जैसे कोई किसी ने प्याज काटा है तो प्याज की अलग से खुशबू आती है। ऐसे ही अलग अलग चीज़ों को हम पहचान सकते हैं। Has everyone ever told you to hold your nose before taking a medicine? Why do you think they tell you to do this? ये कह रहा है जब आपको कभी दवाई दी गई होगी तो आपका नाक भींच देते हैं, नाक दबा देते हैं, आपका नाक बंद कर देते हैं। क्या आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ है? और आपको क्या लगता है वो ऐसा क्यों करते हैं? तो इसमें आप लिख सकते हो कि वो ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि हमें दवाई की स्मेल नहीं आएगी, इसलिए हम हमारे साथ ऐसा किया जाता है, ठीक है।
अब ये कह रहा है close your eyes and tell, अपनी आंखें बंद करो और बताओ। Collect a few food items having different kind of taste, आपको कुछ अलग अलग तरह के खाने लेने हैं, अलग अलग तरह का खाना लेना है अलग अलग टेस्ट का। आपको एक गेम खेलना है अपने फ्रेंड्स के साथ, जंपा और जोलान की तरह। फिर आपको अपने दोस्त को खाना टेस्ट कराना है और उससे पूछना है, उसे पूछना है how did it taste, इसका टेस्ट कैसा था, what was the food items वो, और जो आपने खिलाया है उस फूड आइटम का नाम पूछना है उससे। On which part of the tongue could you get the most taste, in front, at the back, on the left, right. ये कह रहा है। फिर आपको ये देखना है कि आपकी जीभ पे सबसे ज़्यादा टेस्ट कहाँ महसूस होता है, सामने वाली जीभ पे, पीछे वाली जीभ पे, लेफ्ट साइड में, राइट साइड में। ठीक है, आपने अपनी जो टंग है, जीभ है, उसको चार हिस्सों में बांटना है, राइट, लेफ्ट और फ्रंट और बैक, यानी कि आगे वाला हिस्सा, पीछे वाला हिस्सा, राइट साइड वाला हिस्सा और लेफ्ट साइड वाला हिस्सा। तो आपको अपने फ्रेंड से पूछना है सबसे ज़्यादा टेस्ट उसको कहाँ महसूस हुए। ठीक, फिर ये कह रहा है which taste could be made out on which part of the tongue, कौन से जीभ, जो हमारी जीभ होती है उसके अलग अलग हिस्से पे अलग अलग टेस्ट होता है, तो आपको किस हिस्से पे कौन सा टेस्ट महसूस हुआ है। फिर आपको क्या करना है, ये पार्ट्स बनाने हैं एक पेज पे और उनको मेंशन करना है, वहाँ पे लिखना है। फिर ये कह रहा है one at a time put somethings to eat in other part of your mouth, एक बार में एक चीज़ें आपको अलग अलग मुंह के अंदर अलग अलग जगह पे रखनी है। अंडर द टंग, जीभ के नीचे, on the lips, on the roof of the mouth, कभी आपको जीभ के नीचे रखनी है, कभी जीभ के ऊपर रखनी है, कभी साइड में, कभी ऊपर, ऐसे लगा लगा के आपको देखना है कि फिर आपको बताना है कि आपको खाने का जो टेस्ट है वो कहाँ पे महसूस हुआ है, कौन सी जगह पे। फिर कह रहा है use a clean cloth to wipe the front part of your tongue, एक साफ कपड़ा लो और एक साफ कपड़ा, सूखा कपड़ा लेना है आपको, और अपनी जीभ को जो सामने वाला पार्ट है अपनी जीभ को बाहर निकाल के उसको साफ कर देना है, पोंछ देना है कपड़े से। फिर कह रहा है पुट सम शुगर और जैगरी देयर, फिर कुछ गुड़ या चीनी यहाँ पे रखो, क्या आपको कुछ महसूस हुआ, कोई टेस्ट आएगा। फिर ये कह रहा है वाई डिड दिस हैपन, अगर आपको कोई टेस्ट नहीं आएगा तो ऐसा क्यों हुआ आपके साथ। फिर ये कह रहा है stand in front of mirror, एक शीशे के सामने खड़े हो and look closely at your tongue, और अपनी जीभ को ध्यान से देखो।
How does the surface look, आपका जो जीभ है वो ऊपर से सरफेस है वो कैसा दिखाई दे रहा है। Can you see the tiny bumps on the surface, आपको छोटे छोटे दाने से दिखाई देंगे जीभ के ऊपर। क्या आपको ऐसा दिखाई दिया? आप एक बार अपनी जीभ आईने के सामने ज़रूर देखना। फिर एक कह रहा है टेल, टेल का मतलब होता है बताओ। If someone ask you to describe the taste of amla और cucumber, you might find it difficult to explain. How would you describe the taste of these tomato, onion, saunf, garlic? Think of words that you know और make up your own words to describe the taste. ये कह रहा है कि अगर आपसे कोई पूछे कि आंवले का या खीरे का टेस्ट बताओ कैसा है, ये बहुत मुश्किल होता है डिफाइन करना। ये इतना मुश्किल भी नहीं होता है डिफाइन करना। आंवला खट्टा होता है, खीरा खट्टा नहीं होता है, ठीक है। लेकिन आपसे कोई पूछ ले कि भाई टोमेटो टमाटर का स्वाद बताओ, प्याज का स्वाद बताओ, गार्लिक लहसुन का स्वाद बताओ, इनका टेस्ट कैसा होता है, तो आप बताओ इन सब का टेस्ट कैसा होता है। फिर ये कह रहा है when Champa tasted some of these things, some of the things she said she she what do you think she may have eaten. ये कह रहा है चंपा ने कुछ चीज़ें टेस्ट की तो उसने कहा क्या आपने कहा ये चीज़ें, क्या आपको लगता है उसने ये चीज़ें खाई होंगी? नहीं, ये उसको स्मेल करने से ही, उसको उसकी खुशबू से ही पता लग गया था ये उसके पसंद की चीज़ नहीं, इसलिए वो ऐसे कर रही थी। Why do you make sound that describe some taste, क्या आप बता सकते हैं कुछ आवाज़ें जो टेस्ट को डिस्क्राइब करती हैं, जैसे कि छी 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 ये मुझे पसंद नहीं है, ऐसे हाँ ये ये मुझे बहुत अच्छा लगता है, ऐसे ऐसे करते हैं, मुंह में पानी आ जाता है। ये सब चीज़ें क्या करती है, टेस्ट को डिफाइन करती हैं। जिस टेस्ट, जो टेस्ट आपको पसंद है तो आपके मुंह में पानी आ जाता है, ये सब बातें। फिर अगर why don't you make sound that describe some tastes, ये हो गया, मैंने अभी बताया आपको। From your expression and sounds ask your friend guess what you might have eaten. आप अपने दोस्त को अलग अलग तरह के एक्सप्रेशन करके बताओ, अलग अलग तरह से बताओ और उनसे पूछो कि क्या वो सही गैस कर सकते हैं कि आज मैंने क्या खाया है। अभी ये कुछ एक्सपेरिमेंट करने के लिए बोल रहा है, चलो देखते हैं। Try this together in class, ये आपको क्या करना है, पूरी क्लास के साथ ट्राई करना है। Each of you take a piece of bread and roti. आपको क्या करना है, एक ब्रेड, ब्रेड का टुकड़ा लेना है, एक रोटी का टुकड़ा लेना है और कुछ राइस कुक, राइस, राइस लेने, कुक्ड राइस, पके हुए चावल।
फिर आपको क्या करना है, ये सब चीज़ें अपने मुंह में रखनी है। Chew 3 और 4 टाइम्स एंड swallow it, आपको 3-4 बार इसको चबाना है और निगल जाना है। Did you taste as you chewed it, क्या आपको कोई स्वाद आया, कुछ टेस्ट आया जब आपने इसको खाया? Now take another piece, फिर आपको क्या करना, कोई और, और एक टुकड़ा लेना है, कुछ चावल लेने हैं और फिर उसको आप 20 से 25 टाइम्स उसको चबाएंगे। वाज there, फिर ये कह रहा है क्या उस खाने में कोई स्वाद आया चबाने के बाद? यस, चबाने से क्या होता है, खाने का टेस्ट बदल जाता है, उसके अंदर हमारा सलाइवा मिक्स हो जाता है, ठीक है। फिर उसके बाद डिस्कस करना है क्या has anyone at home told you about it to eat slowly and chew well so that the food digest properly, what do you think they said this. ये कह रहा है कि आपने अपने घर पे बड़े बुजुर्गों से सुना होगा कि खाने को चबा चबा के खाओ और आराम आराम से खाओ, क्या ऐसे कहा गया है कभी? ठीक है। फिर ये कह रहा है imagine you are eating something hard like green guava. आप चलो आप इमेजिन करो कि आप मतलब कुछ हार्ड चीज़ खा रहे हो, सख्त चीज़ें खा रहे हो, जैसे हरा अमरूद होता है। What kind of changes take place in it, तो इसके अंदर क्या कुछ होगा। From the time you bite a piece and put it in your mouth to when swallow it. ये कह रहा है कि आपके, आप है, आपने कोई सख्त चीज़ ली, जैसे अमरूद लिया, टाइट अमरूद लिया, उसको आपने काटा और अंदर ले गए मुंह के अंदर। मुंह के अंदर ले जाने के बाद आप क्या करेंगे, उसको बार बार चबाएंगे, आपको बार बार उसको चबाना पड़ेगा। फिर ये कह रहा है what does the saliva in the mouth do, जो सलाइवा होता है, लार होती है, वो हमारे मुंह के अंदर होती है, वो क्या काम करती है, ठीक है। ठीक है, यहीं तक करते हैं, इससे आगे अगली वीडियो में करेंगे। अगर आपको मेरा पढ़ाया हुआ समझ आ रहा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को भी यहाँ से साइंस पढ़ने के लिए बोले। ठीक है दोस्तों, बाय।